नमस्कार, मैं हूं आदर्श, आप देख रहे हैं inkhabar. Kangana Ranaut हमेशा चर्चा में रहती हैं, लेकिन इन दिनों उनकी बहन रंगोली चंदेल ज़्यादा चर्चा में है। रंगोली चंदेल ने लगातार कई सारे ट्वीट्स करके मीडिया के बारे में अपशब्द कहा है, मीडिया को दलाल कहा है, बिका हुआ कहा है, भ्रष्ट कहा है और कई सारे पत्रकारों को टैग कर करके उन्हें गालियां सुनाई है, उल्टी सीधी बातें सुनाई है। और मीडिया को लेकर जिस तरीके से अनअपोलोजेटिक हैं वो और लगातार उसकी निंदा कर रही हैं। विद्याशंकर तिवारी सर है हमारे साथ। सर, जिस तरीके से वो अनर्गल प्रलाप कर रही हैं, आप क्या सोचते हैं मीडिया के बारे में? कई सारी ऐसी बातें कर रही हैं जो बतौर पत्रकार हम लोगों को शायद सहन ना हो।
देखिए, Kangana Ranaut और उनकी सिस्टर जो रंगोली हैं, बेशक वो आ, विवादित बयान देती रहती हैं, कुछ भी कहती रहती हैं, मीडिया के बारे में भी वो कर रही हैं। संदर्भ कुछ ऐसा था कि जजमेंटल को लेकर के प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और मणिकर्णिका के जो समीक्षा किया था जिस जर्नलिस्ट ने, उसको लेकर के वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में भड़क गई कि आप मेरे खिलाफ लिखते हैं, गंदी गंदी बातें करते हैं।
जी।
उसमें उन्होंने जो बैकग्राउंड में बातें कही है कि आप उस दिन वैन में मेरे साथ बैठे थे, लंच किया था, सो एंड सो, तो कहीं ना कहीं उन दोनों की नज़दीकी थी, एक दूसरे को जानते हैं, ये भी बता रही हैं।
बिल्कुल।
उनकी बातों को आप काट सकते हैं कि उनको कहने का हक नहीं है या वो हमेशा डिस्प्यूट में रहती है, जानबूझ कर डिस्प्यूट क्रिएट करती हैं, ये भी कह सकते हैं, क्योंकि उन्हें अपने फिल्म को बेचना है।
बिल्कुल।
लेकिन जो उन्होंने सवाल उठाया है, उस सवाल से मैं काफ़ी हद तक सहमति जताता हूं कि आखिरकार ये सिर्फ उस उन्हीं की बात नहीं है। आज आप बस में चले जाइए, मेट्रो में चले जाइए, ट्रेन में चले जाइए और मीडिया की जो एक चेहरा बना है, वो चेहरा बना है कोई दलाल है, भ्रष्ट है, देशद्रोही सब तो मैं नहीं कहूँगा, और बिकाऊ है, ये है, एक्सेप्शन छोड़ दीजिए, अदरवाइज हर कोई पाले में बटा हुआ है। एक गोदी मीडिया है, ये गोदी मीडिया के साथ विरोधी मीडिया है, कोई किसी पार्टी के साथ जुड़ा है, कोई किसी पार्टी के साथ जुड़ा है। तो आज हमने ये परिस्थितियाँ क्रिएट कर दी है कि हमें गोदी मीडिया कहा जाए, हमें जो है दलाल कहा जाए, इसके लिए हम खुद जिम्मेदार है, ऐसा मैं मानता हूँ।
इतने लंबे पत्रकारीय जीवन के बाद अगर आप उनकी बातों में सच्चाई समझते हैं तो जाहिर है कुछ ना कुछ मामला गंभीर है। मनीष अवस्थी सर हमारे साथ हैं। सर, एक तो पहला कमेंट मैं आपका ये जानना चाहूँगा कि जिस तरीके से प्रतिक्रिया दी है उन्होंने, मीडिया पे गालियाँ दी हैं, प्रतिक्रिया क्या दी है, आपका क्या कहना है इस पर?
देखिए, मेरा ये मानना है, अभी जैसे तिवारी जी कह रहे थे कि सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए मीडिया एक ऐसा आ, मैं समझता हूँ ऑब्जेक्ट है जिसके ज़रिए आप ज़्यादा जल्दी सुर्खियों में आते हैं। और इसके साथ साथ अगर मीडिया, जैसे तिवारी जी अभी कह रहे थे कि हाँ मीडिया बटा हुआ है, बिल्कुल बटा हुआ है, लेकिन ये सोचने और आकलन का तरीका जिस तरीके से Social मीडिया पर बातचीत होती है, मुझे ऐसा लगता है कि इसमें सोशल कम और एंटी सोशल विचार ज़्यादा होते हैं।
जी। जी।
और वहीं से मुझे लगता है कि लोकप्रियता प्रोज पॉजिटिव, सकारात्मक या नकारात्मक, bad name is also a bad name but it gains you an importance.
बिल्कुल।
तो उसी को लेके रंगोली जिस तरह से एक नई रंगोली खींचकर अपनी पहचान बनाने में जुटी हुई है, मुझे ऐसा लगता है गुलजार साहब की एक लाइन मुझे याद आती है, लहू के कतरों से चुनकर स्याही अगर वक्त की बात तुम न कहोगे, यानी पत्रकार, तो और कौन वो होगा।
जी।
लम्हों से रिश्ती स्याही से चुनकर रक्त की बात अगर तुम न कहोगे तो वो और कौन होगा। मुझे ऐसा लगता है पत्रकार जब अपनी अभिव्यक्ति के जरिए कुछ बातें लिखता कहता है तो वो अगर निष्पक्ष है तो उसके जैसा मुझे लगता है कि वो केवल बेगुनाह है, बेगुनाह है और बेगुनाह है।
जी, पत्रकारों को लेकर कई तरह के सवाल ज़ाहिर है समाज में आते हैं, लेकिन पत्रकारों पर लगातार हमले भी बढ़ते जा रहे हैं और पत्रकारों को कई मोर्चों पर जूझना पड़ता है। सर, मैं आपसे जानना चाहूँगा, एक तो रंगोली वाली बात से इत्तेफाक रखा जा सकता है कि वो एक प्रोफेशनल ट्रोल के तौर पे काफ़ी मशहूर हुई हैं, क्योंकि देखिए उनकी कोई योग्यता, वास्तविक योग्यता है नहीं, Kangana Ranaut की बहन के अलावा उनकी कोई और दूसरी पहचान नहीं है। लेकिन ये भी बात ठीक है कि Kangana Ranaut की मणिकर्णिका ने डेढ़ सौ करोड़ की कमाई की, लेकिन बॉलीवुड और मीडिया की एक लॉबी ने उसे सपोर्ट नहीं किया। आपसे मैं जानना चाहूँगा कि रंगोली चंदेल के बयान पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, रंगोली ने जो कुछ भी कहा है वो कह सकते हैं कि एक आंशिक सत्य हो सकता है, ये पूर्ण सत्य नहीं है। आंशिक सत्य का मतलब ये है कि देखिए, समाज के हर क्षेत्र में अवमूल्यन हुआ है, गिरावट आई है, मूल्यों का ह्रास हुआ है और सामाजिक इकाई होने के नाते मीडिया कर्मी भी कोई आकाश से नहीं टपकते, इसी ज़मीन पे रहते हैं, इसी धरती पे रहते हैं। तो एक वर्ग में कुछ लोगों में अगर इस तरह की गिरावट आ गई है, अगर वो बिकाऊ हैं, दलाल हैं, पाखंडी हैं, पक्षपाती हैं, अगर इस, इस तरह की बातें अगर कही जाती हैं तो एक आंशिक सत्य तो हो सकता है, लेकिन पूरे कौम को इसमें लपेटना, उसके लिए जिम्मेवार ठहराना, उत्तरदायी ठहरा देना, उस पर हमलावर हो जाना, यह कतई उचित नहीं है। कभी भी किसी एक घटना के लिए या किसी आंशिक बातों के लिए या किसी आ, कह सकते हैं कि टॉपिक विशेष के लिए, विषय वस्तु के लिए, किसी विषय पे अगर बात हो रही है और कोई बात निकल कर सामने आए और उसके बाद ये पूरी कौम को, पूरी विधा को अगर लपेटे में ले लिया जाए तो ये बड़ी ही, मैं समझता हूँ कि बहुत ही अनुचित बात है। और दूसरी बात है कि पक्ष और निष्पक्ष, कौन निष्पक्ष है, कौन पक्षपाती है, पैमाना क्या है इसका? कोई ऐसा स्पष्ट थर्मामीटर नहीं है कि इससे मापा जा सके कि कोई पक्षपाती है, कोई निष्पक्ष है, कोई गोदी मीडिया है, कोई बिकाऊ है, कौन तय करेगा ये? इसलिए देखिए, सबके पास अपनी अपनी डफली है, अपना अपना राग है, सब लोग अपनी अपनी थाली पीट रहे हैं और अपनी अपनी बात कह रहे हैं। और रंगोली की बातों को मैं नहीं समझता कि इतने गहराई से लेने की आवश्यकता है और इतनी उस पर तवज्जो देने की आवश्यकता है, मुझे ऐसा लगता है।
नहीं, इस पर तवज्जो इसलिए भी हम दे रहे हैं क्योंकि अगर आप कोर्ट के खिलाफ बोलते हैं तुरंत आपके खिलाफ नोटिस जारी होता है। आप किसी संस्थान विशेष, व्यक्ति विशेष के बारे में बोलते हैं, आपके खिलाफ मानहानि का मुकदमा वो दायर कर सकता है। लेकिन मीडिया को गाली देना इन दिनों एक आम फहम फैशन हो गया है। हर आदमी जो है मीडिया बिकाऊ है, मीडिया दलाल है और इस तरह के स्टेटमेंट पास कर रहा है। एक सेलिब्रिटी की बहन होने के नाते अभी उन पर ये भी बात हो रही है कि उन्हें बैन कर दिया जाएगा और एंटरटेनमेंट जर्नलिस्ट जो है उन्हें कवर नहीं करेंगे, जैसा किसी दौर में अमिताभ के भी साथ हुआ था, सलमान के साथ भी हुआ था, जो लोग भी मीडिया के साथ थोड़ी बदसलूकी करते हैं, मीडिया उन्हें कुछ समय तक बैन करता है। हालांकि हमने देखा है कि अगर बड़ा स्टार पावर है और बाद में वो लोग थोड़ा समझौते के रास्ते पे आते हैं तो मामला सुलझ भी जाता है। तिवारी सर, लेकिन आप बहुत एक ठोस अपनी राय रख रहे हैं। इस पूरी चर्चा को सुनने के बाद अभी आपकी राय में थोड़ी तब्दीली है कि कुछ लोगों को बख्शा जा सकता
नहीं, मुझे कोई तब्दीली, मेरी राय में कोई तब्दीली नहीं है। सबसे जो आत्ममंथन का सवाल है वो ये है कि आखिरकार लोग ऐसा क्यों कह रहे हैं। ठीक, आप अपने को मेट्रो में जर्नलिस्ट बना कर बता करके देखिए, ट्रेन में बता के देखिए, बस में बता करके देखिए, तो जनरल इम्प्रेशन क्या है वो ऐसा ही है।
है? जी।
और इसकी नौबत क्यों आई? अब मान लीजिए कि वहाँ पे जर्नलिस्टों ने बाइकाट किया, उनके पास और बेचारों के पास कोई चारा भी नहीं है, ठीक है, यही तो कर सकते हैं, वो उन्होंने किया।
जी, ये भी है।
और ऐसा भी नहीं है कि सब सब लोग ऐसे ही हैं। लेकिन मैं आपको अन्ना आंदोलन का एग्जाम्पल दूंगा। जिस अन्ना आंदोलन की कोख से केजरीवाल की पार्टी आप पैदा हुई, उसने सबसे पहले उनको मीडिया ने ही उछाला और मीडिया ने ही हीरो बनाया, और सत्ता में आने के बाद सबसे पहले उन्होंने अपने सचिवालय में मीडिया को ही बैन किया।
जी।
तो हुआ क्या है कि जिस तरह से आम आदमी को जो चीज़ें अच्छी लगती है वही टीआरपी के लिए दिखाई जाती है टीवी में और मीडिया में, ठीक ऐसे ही मीडिया को गाली देना इसलिए फैशन हुआ है कि कहीं ना कहीं आम आदमी के जेहन में ये बात बैठ गई है कि मीडिया जो है पक्षपात करती है, मीडिया जो है बिकाऊ है, मीडिया पार्टियों से मिली रहती है। ये ये इम्प्रेशन बना है और ये इम्प्रेशन बना है तो इसके लिए हम खुद जिम्मेदार हैं और मीडिया को आत्मबंधन करने की ज़रूरत है। यदि आप ऐसा हैं, एक्सेप्शन फिर मैं दोहरा रहा हूँ, एक्सेप्शन छोड़ दीजिए, जनरल इन जनरल जो है मीडिया ऐसा कर रही है, इसलिए लोगों को गालियाँ अच्छी लग रही है और गाली सुनने के लिए तैयार है यदि आप ऐसा कर रहे हैं तो।
जी।
देखिए, एक बात हम ये स्पष्ट तौर पे कहना चाहेंगे।
जी।
अभी अवस्थी साहब एक शेर सुना रहे थे। देखिए, मैं हो गया शरीफ तो मजबूर हो गया, और चाहत थी मेरी जो भी शराफत में दब गई।
अच्छा, क्या बात,
कुछ ऐसे मजबूर होते हैं ना, वो मजबूरी के शराफत वाले लोग होते हैं। तो देखिए, अभी का जो दौर चल रहा है, तो ये भीतर की जो लोगों की भड़ास से हम लोग कह रहे हैं कि एक गाली का प्रयोग किया जा रहा है या फिर इस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल हो रहा है, ये नहीं होना चाहिए। देखिए, लोगों के जहन में इस तरह की शब्दावली पहले से थे, ये तो पता था, लेकिन जब जब इन चीज़ों का महिमा मंडन होगा, जैसे अभी हाल में एक कोई फिल्म भी रिलीज़ हुई है जिसमें गालियों की बौछार है, और मैं सुन रहा हूँ कि बहुत सारे लोग उसको तवज्जो दे रहे हैं, कह रहे हैं समाज में तो ये सब आम चलन में है, ये तो कबीर सिंह है, एक और कोई
बिल्कुल। कबीर सिंह की आप बात कर रहे हैं?
सीक्रेट जो अभी
सेक्रेड गेम्स जो आई है उसमें।
सेक्रेड गेम्स, जी, वेब सीरीज है वो।
देखिए, तो इस तरह की चीज़ों का जब महिमा मंडन होगा और धीरे धीरे जब इसको तवज्जो दी जाएगी तो जाहिर सी बात है ये आम बोलचाल की भाषा में आएगा। देखिए, जब हम लोग जैसे जैसे सभ्यता की तरफ आगे बढ़े तो ये जो चीज़ें हैं वो धीरे धीरे छूटी या छोड़ दी गई। अभी जैसे मीडिया पे जो हमला और इस तरह की शब्दावली का इस्तेमाल हो रहा है, ऐसा नहीं है कि अचानक से मीडिया का वर्ग ऐसा हो गया है और लोगों के जो, जो शब्द हैं इतने अच्छे अच्छे निकलने लगे, ऐसा कुछ नहीं है। मीडिया पे पहले भी लोग आलोचना किया करते थे, लोग आलोचक हुआ करते थे, फ़र्क सिर्फ इतना था, शब्दों का फ़र्क था।
एक जो मर्यादित शब्दों से एक आलोचना होती थी और उन शब्दों ने अब गाली गलौज का रूप अख्तियार कर लिया है। दूसरा, पहले ये होता था कि जो भी आलोचना होती थी उसके पीछे कोई एक लॉजिक था, कोई तर्क था, एक तर्कसंगत आलोचना होती थी, जिसको हम लोग कहते थे कि निंदक को भी नियरे रखा, रखा जाए कि व्यक्ति में कोई सुधार हो जाए।
जी।
आजकल देखिए जिस तरह से बातें हो रही हैं मीडिया पे, जो ये लोग हमलावर हैं या कह रहे हैं कि बिकाऊ है या पखंडी है या इस तरह का है, इस तरह की आलोचना सुनने के बाद एक व्यक्ति हमलावर की मुद्रा में आएगा या अपने को ठीक करने को, अपने को दुरुस्त करने की मुद्रा, मैं समझता हूँ कि वो हमलावर हो जाएगा। वो तो आरोप प्रत्यारोपों का दौर चल रहा है। इस आलोचना में कहीं भी शुभ इच्छा नहीं है कि जहाँ के सामने वाले को एक शुभ संकेत दिया जाए, एक बात बताई जाए जिससे कि वो अपना चरित्र सुधारे और अपने विधा में वो ज़्यादा दीक्षित हो और सही तरीके से काम करे। तो ये तो देखिए आरोप प्रत्यारोपों का दौर है, इसलिए इन
जी।
मैं इसमें एक बात आ, और जोड़ना चाहूँगा,
आरोपों में को, को, कोई दम नहीं है।
जी।
क्यों आखिरकार अभी पिछले एक दशक में ऐसा हुआ है? ये जो डिजिटल मीडिया आई है, ये जो Social मीडिया आया है ना, हर आदमी को एक मंच मिल गया है, ठीक है, और वो कहीं से कंट्रोल नहीं हो रहा है।
बिल्कुल।
तो जब कहीं से कंट्रोल नहीं हो रहा तो आप चाहे गाली गलौज कीजिए, चाहे जो मर्जी है सो लिखिए, प्रतिक्रिया में जो मर्जी है सो कीजिए, तो चाहे ट्विटर का इस्तेमाल हो रहा है, तो चाहे फेसबुक का इस्तेमाल हो रहा है, तो रंगोली को कौन, कौन सा कौन छाप रहा है? कोई नहीं छाप रहा है, लेकिन उनको मंच मिला हुआ है ट्विटर, उनको मंच मिला हुआ है फेसबुक, तो वेरीफाइड, तो वो वो जो मर्जी है सो बोल रही हैं।
बिल्कुल। वेरीफाइड अकाउंट मिला हुआ है ट्विटर पे।
लेकिन सवाल उनकी बात को किनारे रख दीजिए, उनकी बात को हम गंभीरता से नहीं ले रहे हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं फ्रस्ट्रेशन है उसमें, कहीं ना कहीं अपना माल बेचने की उनमें लोलुपता है कि उनकी जो फिल्म आ रही है जितने ज़्यादा डिस्प्यूटेड होंगे उतने ज़्यादा, पहले उस फिल्म का नाम मेंटल था, उसके बाद उसको जजमेंटल किया गया, तो वो वो जज कर रही हैं, ठीक है, तो <laughs> तो वो वो बातें थोड़ी से किनारे रख दीजिए, लेकिन इस पे तो आत्ममंथन करने की ज़रूरत है।
जी। जी। वो जजमेंटल हो रही है मीडिया को लेके फिलहाल।
ये हर दौर में होता रहा है आत्ममंथन।
जी।
आप शुरू के दौर का याद कीजिए, फिर बाद में बीच में कैसा दौर रहा, और फिर अब जो आया है, तो ये जो दौर है ना, इसमें जो Social मीडिया, डिजिटल मीडिया का जिसमें कोई कंट्रोल, इसीलिए गवर्नमेंट इसको रिकॉग्नाइज भी नहीं कर रही है, जर्नलिस्ट मान भी नहीं रहे, जितने इसमें हम काम कर रहे हैं ना, कोई गवर्नमेंट नहीं मानती है, ठीक है।
जी।
तो ये वजह है, जब तक इसको कंट्रोल नहीं किया जाएगा, एक बात। दूसरी बात कि मीडिया को तो आत्ममंथन करने की ज़रूरत है ही कि आखिर बार बार आप पे क्यों सवाल उठता है, क्यों एक ही घटनाक्रम घटित होता है और आपकी नज़र में जो जिस विचारधारा से आप प्रभावित हैं तो वो कुछ दूसरा दिखाई देता है आपके चश्मे में, और दूसरे के चश्मे में दूसरा दिखाई देता है। आ, आप ये नहीं सोचते हैं कि हम कौन सा शब्द एवं सेंटेंस इस्तेमाल करें ताकि ये, ये, ये निष्पक्ष सा दिखे। लॉ ऑफ इक्विटी कहता है कि सिर्फ आप न्याय होना ही नहीं चाहिए, न्याय दिखना भी चाहिए।
बिल्कुल। न्याय होते दिखना भी चाहिए, बिल्कुल।
तो हाँ, दिखना चाहिए। तो न्याय होते इसलिए नहीं दिख रहा है कि हम कहीं ना कहीं जाने अनजाने, कई जगह पार्टी बन करके और कई जगह अनजाने में भी हम जो है कहीं कहीं बायस्ड हो जाते हैं। जब हो जाते हैं तो हम ही ये आधार दे रहे हैं कि भैया आप जो है मीडिया दलाल है, मीडिया बिकाऊ है, ऐसे ऐसे शब्द सुनने को मिल रहे हैं।
देखिए, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा करके अगर हम कहें, जैसा कि मैंने पहले कहा था कि मीडिया एक सामाजिक इकाई है, कहने का मतलब कि हम लोग इससे समाज से आते हैं, मीडिया कर्मी भी आते हैं।
जी।
अगर पाखंड की ही बात करनी है, अगर गिरावट की ही बात करनी है, तो क्यों न इसे हम सामाजिक गिरावट कहें, सामाजिक पाखंड कहें। क्योंकि देखिए, हम क्यों ये भूल जाते हैं कि जो मीडिया कर्मी हैं वो इसी समाज से आने वाले लोग हैं, और क्यों ये अपेक्षा होती है कि वो दूध के धुले हों और हवा में तो सभी नंगे हैं।
बिल्कुल।
तो ज़रूरी इस बात की है, आवश्यकता इस बात की है कि अगर पाखंड है, अगर इस तरह की गिरावट है, तो ये पूरी सामाजिक गिरावट है, पूरी व्यवस्था में गिरावट है, और मीडिया एक अंग होने के नाते इससे प्रभावित हो सकता है।
पर
लेकिन फिर मैं कहूँगा ये आंशिक सत्य है, ये पूर्ण सत्य नहीं है, क्योंकि दुनिया कभी भी आशावादियों से और सकारात्मक लोगों से खाली नहीं होती, और उन्हीं के बूते ये पूरी विधा और पूरी सोसाइटी ये चलती है।
जी। जी। खैर तिवारी सर, पूर्ण सत्य तो कुछ भी नहीं हो सकता और पूर्ण सत्य की तलाश में तो महावीर भी थे, बुद्ध भी थे, हम भी थे।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं।
अब मीडिया को लेकर रंगोली चंदेल ने जो बात कही है, रंगोली चंदेल की बात का उतना महत्व हम नहीं देते, लेकिन इस बात पर विचार करने की बात बिल्कुल ठीक है कि एक दौर में एक मैं भी शेर सुना के बात ख़त्म करूंगा कि अकबर इलाहाबादी ने कहा था एक दौर में कि खींचो ना कमानों को न तलवार निकालो, जब तोप मुकाबिल हो तो अखबार निकालो। लेकिन अब अखबारों के दौर और दिन लद रहे हैं, अब Social मीडिया का दौर है। Social मीडिया के लिए किसी ने कोई शेर अभी तक कहा नहीं है, इसलिए इस वीडियो को हम यही ख़त्म कर रहे हैं और इस सवाल के साथ छोड़े जा रहे हैं आपको कि आप क्या सोचते हैं आज के दौर की पत्रकारिता के बारे में, आज की दौर की मीडिया के बारे में, क्योंकि कंज्यूमर आप ही हैं, देखते आप ही हैं, सुनते आप ही हैं, सब्सक्राइब आप ही करते हैं। आप अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और inkhabar को अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। देखते रहें inkhabar. धन्यवाद।
inkhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।